ये देखिए चिकन मटन भी फेल है इस सब्ज़ी के आगे। देखिए इस कैसे गला है, अंदर तक इसका फ्लेवर जाएगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ बेबी और स्वागत है आप सबका अपना किचन Aayush kitchen में। तो आज हम बनाएंगे घर पे ही रेस्टोरेंट से भी बढ़िया और मसालेदार सोया चाप। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो इसके लिए मैं 500 ग्राम सोया चाप ली हूँ। इसको बनाने से पहले आधा घंटा पहले फ्रिज से आप निकाल लें। और मैं आपके सजेस्ट करूँगी यहाँ पर कि आप ना फ्रेश ही लें चाप। तो यहाँ पर हर जगह ये मिलता नहीं है, कहीं कहीं ये नहीं भी मिलता है, पर यहाँ पर आसानी से मिल जाता है। और इसकी सारी स्टिक को हम निकाल लेंगे एक एक करके हल्के हाथों से। और यहाँ पे सारी स्टिक को मैं निकाल लूँ ली हूँ। अब यहाँ यहाँ पे इस चाप को हम पीसेज में कट करेंगे, ना ज़्यादा बड़ा कट करेंगे ना ज़्यादा छोटा करेंगे। देखिए इस लेयर को निकालना है तो क्या हम इसको पानी में बॉयल करेंगे या तेल में फ्राई करेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसको पानी में नहीं उबालेंगे। अब कटिंग पटिंग चल ही रहा है तो यहाँ पर प्याज टमाटर भी कटिंग विटिंग कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर प्याज को मैं तीन बड़े छोटे साइज़ का प्याज ली हूँ और दो टमाटर ली हूँ। यह मेरा देसी टमाटर है इसलिए दो ही ली हूँ क्योंकि ज़्यादा खट्टे रहते हैं। और प्याज को मैंने लंबे स्लाइस में काट लिया है। सारे प्याज को खोल लेंगे, इससे हम ब्राउन अनियन बनाएंगे। यहाँ पे देखिए मैं सारे प्याज को खोल ले रही हूँ, आप भी ये सब खोल दिया करें। अब इसको हम टमाटर लेंगे, टमाटर को हम puree बनाएंगे। Puree आप चाहो तो मिक्सी जार में बना लो, पर न हम घस के ही बनाएंगे, इसको ग्राइंड करके ही बनाएंगे। इसमें इसकी स्किन निकाल लेंगे। और कोई लोग इसको बनाते नहीं हैं क्योंकि इसके अंदर तक फ्लेवर जाता नहीं है, पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी इस तरीके से बनाओ, अंदर तक फ्लेवर जाएगा। आप एक बार बनाओगे ना, बार बार ही बनाओगे। और जो वेजिटेरियन होते हैं उनकी तो ये पहली पसंद होती है। तो यहाँ पर मैं एक पैन ली हूँ। सबसे पहले इसके लिए मसाला बनाऊँगी। उसमें दो जी तेज़पत्ते, चार तीखी वाली मिर्च, एक बड़ी वाली इलायची, दो छोटी इलायची और चार आठ से दस काली मिर्च, आठ से दस लौंग, दो चम्मच धनिया। अब इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम एक काली वाला सरसों, इसको डालना भूलिएगा नहीं। और इसमें थोड़ी सी एक चम्मच हम सौंफ डालेंगे, इससे फ्लेवर आपको क्या ही बताएँ हम, माशाअल्लाह। तो ये है, थोड़ा सा इसको हम रोस्ट करेंगे हल्के आंचों पर और इसको हाँ प्रेशर को इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे। बैलेंस करने, प्रेशर को बैलेंस करने के लिए मैं इसमें नमक डाली थी। अब यहाँ पर मैं एक पैन ली हूँ। मसाले को हम ठंडा हो जाएगा तो पाउडर बना लेंगे। तेल हमारा गर्म हो रहा है, इसमें मैं सरसों का तेल डाली हूँ। और इसमें हम और तेल को अच्छे से हाई फ्लेम पे गरम करेंगे। तेल जब धुआँ छोड़ देना तब इसको हम मीडियम फ्लेम पर कर लेंगे और सारे चाप को इसमें ऐड कर देंगे और इसको हल्के हाथों से चलाते हुए हम फ्राई करेंगे। और मिक्सचर जब हमारा मसाला जो बनाए तो ठंडा हो जाएगा, उसको पाउडर हम बना लेंगे। तो इसको चलाते हुए हल्के हल्के हाथों से हम इसको फ्राई कर लेंगे, बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। अब दो से तीन मिनट बाद देखिए हमारा चाप का कलर कुछ ऐसा हुआ है। लगभग लगभग ये पाँच सौ छः मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाता है। देखिए यहाँ पर हमारा चाप फ्राई हो गया। अब सारे चाप को मैं एक इसको निकाल लूँगी और इसी तेल में हम फिर प्याज को तल लेंगे। देखिए हमारे कैसे तल गया है। अब इस तेल में हम प्याज डालेंगे। और प्याज को हमको ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हल्का गोल्डन ब्राउन करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप। और बीच बीच में साइड से चलाते रहें, नहीं तो साइडों में प्याज हमारा जल जाता है। और प्याज हमारे यहाँ पर हो चुका था, मैं निकाल ली थी। अब ये देखिए यहाँ पर उसी पैन से मैं सारे तेल निकाल ली हूँ, थोड़ी सी रहने दी हूँ। अब इसमें डालेंगे जीरा, अदरक लहसुन का पेस्ट। और इसको दो मिनट के लिए इसकी स्मेल जाने के लिए पकाएंगे।
अब इसमें डाल देंगे हम जो टमाटर कद्दूकस किए थे वो। इस अब टमाटर डाले हैं तो नमक डालेंगे इसमें। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर मैं ना अदरक, लहसुन और चाट मसाला डालकर सोया चाप को मैंने रेड करके रख दी थी। और यहाँ पर देखिए हमारा टमाटर कैसे सारा तेल रिलीज़ कर दिया है। अब यहाँ पर मैं डालूँगी एक चम्मच कश्मीरी मिर्च, दो चम्मच स्पाइसी वाली मिर्च और यहाँ पर डालूँगी धनिया पाउडर डेढ़ सारा, दो चम्मच के करीब और हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे जो मसाले भुने थे ना, उसको मैं मिक्सी जार में पीस के पाउडर बना ली थी। अब दो चम्मच वो मसाले डालूँगी और जो हम प्याज भुने थे उसको भी हम पेस्ट ही बनाएँगे। यहाँ पर मेरी वो वीडियो स्किप हो गई है, सॉरी इसके लिए। और देखिए प्याज को मैं पेस्ट बनाई थी, अब उसको भी डालकर भून लेंगे अच्छे से दो मिनट के लिए हल्के हल्के आँच पे। और मिक्सी जार में पानी डाल के उसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे और पानी इसमें डाल देंगे और अच्छे से भूनेंगे प्याज को। यहाँ प्याज को भूनते हुए एक से दो मिनट हो गया था। देखिए सारा तेल रिलीज़ कर दिया है, मसाला तेल छोड़ दिया है और पैन भी छोड़ दिया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे जो मैंने रेड करके रखी थी ये सोया चाप। ऐसे तो सोया चाप में कुछ डाले नहीं थी, बस हम एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, एक एक चम्मच, और नमक नहीं डालेंगे। इसको कुछ देर के लिए मिलाकर रख देंगे। अब इसको हम अच्छे से एक मिनट के लिए पकाएंगे इसमें। उसके बाद हम इसमें गर्म पानी डालेंगे।
तो अब इसमें मैं ढेर सारा गर्म पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि इसको पाँच दस मिनट पकाएँगे तभी इसके अंदर तक फ्लेवर जाएगा। देखिए कितना पानी है। इसको पाँच से दस मिनट मीडियम आंच पर पकाएँगे इसको। देखिए पाँच से छः मिनट बाद हमारा चाप का कुछ ऐसा हो गया है। जब इस स्टेज पर आपका चाप आ जाए तो इसमें डालेंगे हम एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी अदरक के लच्छे और दो हरी मिर्च और इसको एक से दो मिनट के लिए पकाएँगे ढक के। तो दो मिनट के बाद देखिए हमारा सोया चाप कुछ ऐसे बनकर रेडी हो गया है। अब इसको मैं देखिए दिखाती हूँ आपको। देखिए कितना सुंदर गला है, इसके अंदर तक भी फ्लेवर गया है। देखिए, ये देखिए। अक्सर हम क्या करते हैं, इसमें पानी कम डालते हैं, फ्राई करके या फ्राई नहीं करते हैं ना तो इसकी फ्लेवर अच्छी नहीं आती है। तो आज की वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो आपको तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो में नए हो मेरे चैनल पर तो चैनल के प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त फैमिली के साथ शेयर करें। तब तक मैं मिलती हूँ एक छोटी सी न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।